जेएलकेएम प्रत्याशी jairam mahato ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि मैं भागा नहीं था, मुझे रास्ता दिया गया था। साथ ही आपको बता दें कि एक्सक्लूसिव वीडियो TV45 के पास आया है, जहां पर वो अपने गिरफ्तारी को लेकर के और सभा से भागने को लेकर के उन्होंने क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
कहीं अगर कोई चर्चा का विषय है तो आपका लाडला बेटा, आपका छोटा भाई, आपका tiger jairam mahto पूरे राज्य में चर्चा का विषय है। ये आपका प्यार है, ये आपका आशीर्वाद है। तो चलिए विषय को लंबा ना ले जाते हुए, सवाल हमारे आलोचकों के जहन में होंगे, बहुत सारे सवाल गांव के चौपाल से उठ रहे होंगे। उन सवालों का मैं खुद आज खुद से सवाल भी पूछूंगा और उन सवालों का उत्तर भी देने का काम करूंगा, क्योंकि मेरे पास मीडिया आज नहीं है। सेलेक्ट किया गया है। एक र्यूमर आया कि नहीं, अंतिम पेपर को सेलेक्ट किया गया है और 3 पेपर रिजेक्ट हुए हैं, जो कि सत्य नहीं है। 3 पेपर सेलेक्ट हुए हैं, 1 पेपर रिजेक्ट हुआ है। अब बहुत सारे लोग मेरी जुबान से जानना चाहते हैं कि सच्चाई आखिर है क्या, क्योंकि एक लोग जो विपक्ष में बैठे हैं, जो आलोचक वर्ग है हमारा, वो एक प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं कि यदि जयराम बाबू को इस केस की जानकारी नहीं थी तो फिर उनका हस्ताक्षर केस के एफिडेविट में कैसे आया। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियरली बताना चाहूंगा कि 29 तारीख को जिस दिन मेरा नॉमिनेशन पेपर खरीदा गया, मैं कहाँ था पूरा राज्य जानता है। मैं चतरा में श्रीमान दीपक गुप्ता जी के, जो हमारे दल से हैं, उनका नॉमिनेशन था, यानी मैं दिन भर चतरा में था। मेरा फॉर्म धनबाद में, सॉरी बोकारो में, की पुलिस आपको डिटेन करने के लिए आई है, आप नॉमिनेशन करेंगे और वे लोग डिटेन कर लेंगे, या फिर आपको नॉमिनेशन करने से पहले डिटेन करेंगे। तो हमने कहा संजय दा, नगड़ी में मेरा कोई केस ही नहीं है। हम तो आश्चर्यचकित हो गए कि नगड़ी में मेरा कोई केस ही नहीं है। हाँ, मेरा एक केस है, 23 मार्च 2023 को विधानसभा घेराव के दौरान है और वो जगन्नाथपुर थाना में है, क्योंकि फिर एक नए केस को ऐड करना था, यानी फ्रेश फिर बनता है। सुबह हम लोग नॉमिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, सुबह हम लोग का काफिला सज रहा है, सुबह हमारी गाड़ियां सज रही हैं और हम लोग तैयारी कर रहे हैं नए पेपर भरे जाने की। अकबकी का इम्तिहान देखिए, फिर नए केस को ऐड किया जाता है और हम लोग नॉमिनेशन के लिए पहुंचते हैं। डिटेन ही करना था, यदि वारंट ही निकालना था तो 2 साल के दरमियान मैंने नहीं करने से भी 2-2.5 हजार सभा किया है, उस दरमियान अरेस्ट करते, चतरा नॉमिनेशन के समय अरेस्ट करते, हजारीबाग नॉमिनेशन के समय अरेस्ट करते। लेकिन खैर, साजिशें बहुत गहरी हैं। ये केस का मैटर। अब एक सवाल ये आ रहा है, भाग गए, फरार हो गए। मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि भागने का अर्थ, भागने की को कैसे आप परिभाषित करेंगे? जहां मेरी सभा हो रही थी, बिल्कुल चारों तरफ गोलाकार पुलिस खड़ी थी, हाथ से हाथ मिलाकर पुलिस खड़ी थी। आप वीडियो देख लीजिएगा। तो फिर हम कैसे निकले? जैसी बात उन्होंने रास्ता दिया है, जी हाँ उन्होंने ही रास्ता दिया है। मैं स्वयं उस वीडियो को वायरल करूंगा। पुलिस बैक पर आई है और स्कॉर्पियो के बोर्नेट पर बैठकर कोई फरार होता है भाई। में अपने खर्चे से आने वाली पब्लिक अपने चहेते बेटे को अपने सामने अरेस्ट होते हुए बिल्कुल भी नहीं देख पाती। पता नहीं बोकारो का विधि व्यवस्था उस दिन क्या होता, पता नहीं बोकारो की परिस्थिति उस दिन क्या होती, कहीं कुछ अप्रिय हिंसक घटना ना घट जाए, इसलिए मैंने बिल्कुल स्कॉर्पियो के बोर्नेट से कहा कि एसपी साहब माफ कीजिएगा, भीड़ की भावनाओं का सम्मान कीजिए, डिटेन किसी और दिन कीजिए। आप चाहे तो उस सभा में मौजूद तमाम मीडिया रिपोर्टर से पूछे, तमाम पुलिस के पदाधिकारियों से पूछे। आज लोगों के आशीर्वाद ने मुझे झारखंड का जन नेता बनाया है। आज 45 डिग्री के टेम्परेचर में लोग बिना अपना खर्च से गए थे और आप एनडीए और यूपीए के प्रत्याशी कितने लोग अपनी मर्जी से गए थे, हमें बात कर रहे हैं। ये कौन सा तरीका है कि भागने वाला आदमी डीएसपी से ऐसे कान में बात कर रहा हो? हम बोर्नेट पर बैठे हैं और डीएसपी साहब बगल में, हम उनको क्या कह रहे थे कान में पता है कि सर या तो पिंडरा जोड़ा थाना में हमको डिटेन करने का मौका दीजिए या तो पेटरवार में दीजिए, यहां से पॉसिबल ही नहीं कि आप हमको पकड़ के ले जाएंगे। इसीलिए विधि व्यवस्था को मेंटेन कीजिए, डिटेन किसी और दिन कीजिए। और बिल्कुल स्कॉर्पियो के बोर्नेट से मैं निकला हूं, उसके बाद फिर मैं नीचे बैठा और निकलते रहा। बिल्कुल पुलिस चारों तरफ थी भैया, भागना मतलब कि उड़ के जाते तो भागा मानते, नीचे सुरंग बना के जाते तो भागा मानते, चारों तरफ पुलिस और वहां से हम कैसे पार होंगे? तो किसी ने हाथ छोड़ा होगा अपना, किसी ने रास्ता दिया होगा, हो सके हमारे चाहने वाले ऊपर पुलिस के लोग होंगे, संभावना है। तो हम तो उनके।